नमस्कार बच्चों मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज हम ग्यार्वी कक्षा के अर्थ शास्त्र का पांचवा अध्याय भारत में मानविय पूंजी का निर्मान पढ़ेंगे हमने इस अध्याय के पिछले भाग में मानविय पूंजी निर्मान भौतिक पूंजी आदि के बारे में पढ़ा था तथा यह भी पड़ा था कि मानव पुन्जी का आर्थिक विकास के साथ क्या संबंध होता है और मानव पुन्जी निर्मान के कौन-कौन से स्रोत होते हैं अगर आपको याद हो तो यह सुरोत्थे शिक्षा परवे, स्वास्थ परवे, प्रशिक्षन परवे, प्रवास परवे और सूचना परवे अब हम इस भाग में भारत में मानव पूंजी निर्मान की स्थिती का अध्यन करेंगे तथा यहे भी देखेंगे कि भारत में इस ख्षेत्र में कौन-कौन सी समस्याएं हैं तथा भारत ने मानव पूंजी निर्मान में कितनी सफलता प्राप्त की है हम जानते हैं कि मानव पुझी निर्मान शिक्षा, स्वास्त, कारिश, थल, प्रशिक्षन, प्रवास और सूचना में निवेश का ही परिणाम है परंतु इन में से शिक्षा और स्वास्त मानव पुंजी निर्मान के दो सबसे महत्पून पहलू हैं सबसे महत्पून सुरोथ हैं भारत में विभिन क्षेत्र हैं जैसे केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानी सरकार, नगर निगम, नगर पाली का ग्राम पंचायत आदी भारत में शिक्षा और स्वास्तिक शेत्र में निजी और सामाजिक लाभों को देखा जाता है और यही कारण है कि बाजार में निजी और सार्जिनिक संस्थाओं का अस्तित्व है और हम यह भी जानते हैं कि शिक्षा और स्वास्त पर वे दीर्गकालीन प्रभाव डालते हैं क्योंकि आज शिक्षा और स्वास्त पर जो भी वे किया जाएगा उसका धनात्मक प्रभाव ही पड़ेगा परन्तु अभी नहीं दीर्गकाल में यही कारण है कि इन शेत्रों में सरकारी हस्तक्षेप अनिवार रहे हैं क्योंकि प्रतेक, देश, शिक्षा और स्वास्त पर ही निर्भर करता है स्वास्त और शिक्षा किसी भी देश की प्रमुक आधार शीला होती है भारत में शिक्षा क्षेत्र के अंतरगत संग और राज्यस्तर पर शिक्षा मंत्राले तथा राश्ट्रिय शेक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशद, विश्विद्याले अनुदान और अखिल भारतिये तक्नीकी शिक्षा परिशद आते हैं जबकि स्वास्थिक्षेत्र का नियमन संग एवं राज्यस्तर पर स्वास्थ मंत्राले और विभिन संस्थाओं के स्वास्थ विभाग एवं भारतिये चिकित्सा अनुसंधान परिशद आदी करते हैं विश्व में कुछ अर्थ शास्त्रियों का मानना है भारत मानव पूंजी निर्मान की ताकत के कारण बहुत तेज गती से विक्सित होगा मैंने आपको पिछले भाग में बताया भी था कि भारत की जनसंख्या बहुत अधिक है जनसंख्या अधिक होने के कारण भारत में मानव पूंजी अधिक मातरा में है प्रचुर मातरा में है यही कारण है कि भारत अन्य सभी देशों से कुछ ही वर्षों में आगे निकल जाएगा भारत एक विकास शील देश है जहां जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग गरीबी रेखा के नीचे रहता है यह वह लोग होते हैं जिनें बुनियादी सुविधाएं भी नहीं मिल पाती इनें शिक्षा और स्वास्त से वंचित रहना पड़ता है जब बुनियादी सुविधाएं ही नहीं मिलेंगी तो शिक्षा और स्वास्त तो बहुत दूर की कोड़ी हैं इस स्थिती में सरकार इन लोगों को निशुल्क, स्वास्ते सेवाएं और शिक्षा उपलब्द कराने पर व्य करती है कई परकार की योजनाएं बनाती है पिछले कई वर्षों में केंदर एवं राज्य दोनों सरकारों द्वारा शिक्षा के खित्र में बहुत अधिक व्य किया गया बहुत अधिक प्रगती भी हुई है अब आप शिक्षा का अर्थ समझिए की शिक्षा है क्या शिक्षा का अभीप्राय ग्यान को बढ़ाने तथा कुशलता को विक्सित करने के लिए अध्यापन प्रशिक्षन तथा सीखने की प्रक्रिया है शिक्षा का महत्व क्या है शिक्षा के उदेश्य क्या है शिक्षा के उदेशे हैं कि शिक्षा से अच्छे नागरिक बनते हैं शिक्षा से विज्ञान और तक्नीक का विकास होता है लोगों के मानसिक मस्तिश्क का विकास होता है देश के सभी ख्यत्रों के प्राकर्तिक तथा मानविय संसादनों के उप्योग में शिक्षा सहायक होती है प्रतेग देश अपनी शिक्षा प्रनाली पर बहुत अधिक ध्यान देता है बहुत अधिक वे करता है क्योंकि इस शिक्षा के द्वारा ही एक देश अग्रसर हो सकता है प्रदेख देश चाहता है कि उस देश में साक्षर्ता दर पून हो भारत में अभी साक्षर्ता दर बढ़ रही है सौ प्रतिशत अभी भी नहीं हो शिक्षा पर सरकार बहुत अधिक व्यग भी करती है 1952 से 2002 के दोरान सरकारी व्यग में शिक्षा पर व्यग 7.92 प्रतिशत से बढ़कर 13.17 प्रतिशत लगबग हो गया है इस प्रकार सकल घरेलू उत्पाद में इसका प्रतिशत बढ़कर 4.18 हो गया है सरकार घरेलू उत्पाद का केवल 4 प्रतिशत भाग ही शिक्षा पर व्यग करती है और यह प्रतिशत बहुत ही कम है आने वाले समय में सरकार को अपने घरेलू उत्पाद का बहुत बड़ा भाग शिक्षा एवं स्वास्थ पर व्यग करना पड़ेगा दिसंबर 2002 में भारत सरकार ने अपने 86 संविधान शंशोधन द्वारा 6 से 14 आयू वर्ग के बच्चों के लिए निशुल्क एवं अनिवारे शिक्षा को मौलिक अधिकार घोशित किया था 1998 में भारत सरकार द्वारा नियुक्त तापस मजूमदार समीती यह एक समीती थी जो सरकार द्वारा गठित की गई थी उसने यह अनुमान लगाया था कि देश के 6 से 14 आयू वर्ग के सभी बच्चों को स्कूली शिक्षा विवस्ता में शामिल करने के लिए 2007 तक लगभग एक दशमलव तीन लाख करोड रुपए खर्च हो चुके हैं आप इसका मतलब समझते हैं कि सरकार कितने बड़े स्तर पर शिक्षा पर विए करती है एक पहलू यह भी है कि शिक्षा विए का बहुत बड़ा हिस्सा प्रात्मिक शिक्षा पर प्रात्मिक शिक्षा मतलब प्रारंभिक शिक्षा पर खर्च होता है जबकि उच्चतर शिक्षिक संस्थाओं अर्थात महा विद्याल्य बहु तक्नीकी संस्थानों और विश्व विद्याल्यों में यह वे बहुत कम है सरकार ओसत रूप से उच्चतर शिक्षा पर बहुत कम वे करती हैं परंतु प्रती विद्यार्थी उच्चतर शिक्षा पर वे प्रात्मिक शिक्षा की तुलनाम में अधिक है यदि हम कुलवे एवं प्रतीवे देखते हैं तो उसमें बहुत अंतर है अब हम शिक्षा के अन्यक्षित्रों का अध्यन करेंगे जैसे प्रात्मिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, तक्नीकी शिक्षा, क्रिशी शिक्षा, इत्यादि अब मैं आपको प्रात्मिक शिक्षा के बारे में बताता हूँ बच्चों के लिए मुफ्त तथा अनिवारे शिक्षा अधिनियम 2009 पारित किया गया था यह नियम 6-14 वर्ष की आयू के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवारे शिक्षा प्रदान करता है वर्ष 2009 में गरामीन शेत्रों में 96 प्रतिशत बच्चों ने विद्यालियों में प्रवेश लिया 11-14 वर्ष की आयू की कुछ ही ललकियों को विद्यालियों में शिक्षा छोड़े नी पड़ी यह आंकड़ा 1951 में बहुत अधिक था कौनसा आकड़ा विद्यालिय में शिक्षा छोड़ने वाले विद्यार्थियों का शिक्षा संबंदी पिछड़े पन का अगर कोई आज भी प्रमुख कारण है तो वह है सामाजिक एवं आर्थिक निर्धनता लोगों को शिक्षा का ग्यान ही नहीं है लोगों को आज भी यह नहीं पता कि प्रतेक मानव के लिए शिक्षा का महत्व क्या है सरकार ने प्रात्मिक शिक्षा को विश्व व्यापी बनाने के लिए कई योजनाएं और कारेकरम भी आरंब किये जैसे विद्यालियों में मिड्डे मील योजना यह 1995 में लागू की गई सर्वशिक्षा अभियान यह सन 2000 में लागू किया गया इसके अंतरगत सभी को शिक्षा मिलनी चाहिए अगला कस्तूर्बा गांधी बालिका विद्यालियों यह 2004 में लागू हुआ 1951 में प्रात्मिक शिक्षा में स्कूलों की संख्या मात्र दो दशमलव दो लाग थी जो की 2010 में 11 दशमलव 9 शुन्य लाग हो गई अब यह आंकला कुछ ही वर्षों में बहुत तेजी के साथ बढ़ा अगला हम पढ़ते हैं माध्यमिक शिक्षा यह प्रात्मिक शिक्षा और उच्छ शिक्षा के मध्य की एक कड़ी होती है यह 14 वर्ष से 18 वर्ष की आयू के युवाओं को उच्छ शिक्षा के लिए तयार करती है 1951 में देश में 7.4000 माध्यमिक स्कूल थे जिन में विद्यार्थियों की संख्या 15 लाग थी परंतु 2007 में माध्यमिक स्कूलों की संख्या बढ़कर 168 हजार हो गई तथा विद्यार्थियों की संख्या बढ़कर 49.4 लाख पहुँच गई सन 1988 में गरामीन शेत्रों के प्रतीभाशाली विद्यार्थियों को उच्छ कोटी की शिक्षा प्रदान करने के लिए नवोध्य विद्याले स्थापित किये गए इन विद्यालेओं में विद्यार्थियों के लिए आवास की सुविधाएं भी थी इसके अतिरिक जिन करमचारियों के तबादले होते हैं उनके बच्छों की सुविधा के लिए सरकार ने केंद्रिय विद्याले खोले इस प्रकार की कई योजनाय सरकार द्वारा चलाई गई कई प्रकार के मंतराल्य खोले गए NCRT की स्थापना 1981 में हुई थी यह मानव संसाधन विकास के मंतराल्य भारत सरकार के शेक्षिक सलहकार के रूप में कारे करता है NCRT का मुख्य उदेश्य विद्ध्याल्य शिक्षा के खित्र में नीतियां तथा बड़े कारेकरम लागू करने में मंतराल्य को सहायता एवं सलहा देना है यह परिशद स्कूल शिक्षा तथा शिक्षक शिक्षा में शोद का प्रबंद करता है सहायता करता है प्रोचसाहित करता है तथा अभ्यास पुस्तिकाएं विक्सित करता है और इन्हें वित्रित भी करवाता है दस्वी योजना के अंतरगत केंद्र द्वारा प्रोचसाहित की गई एक योजना जिसका नाम है विद्याले में गुणवत्ता सुधार की शुरुवात की गई अर्थात विद्याले में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार जितना सरकार ला सकती है प्रयत्न कर सकती है करे विद्यालियों में विज्ञान शिक्षा का सुधार करना, स्कूली शिक्षा का पर्यावरणिय मुखी होना, अर्थात स्कूली शिक्षा पूरो रूप से पर्यावरण पर निर्भर हो, पर्यावरण के बारे में जाने सवतंतरता प्राप्ति के बाद देश में उच्छ शिक्षा के खित्र में बहुत अधिक विकास हुआ है लगबग 406 विश्व विद्दैले देश में उच्छ शिक्षा प्रदान कर रहे हैं सामान्य शिक्षा के लिए देश में कुल संख्या 13381 है उच्छ शिक्षा का मार्ग दर्शन तथा नियंत्रन विश्व विद्दैले अनुदान आयोग अर्थाद UGC करता है और UGC की स्थापना 1956 में हुई थी अगला आता है तक्नीकी चिकित्सा तथा क्रिशी संबंदी शिक्षा सोतंत्रता के पश्चात तक्नीकी तथा व्यावसाइक संस्था की संख्या में बहुत अधिक वृद्धी हुई है सन 1951 में डिप्लोमा स्तर की 43 पॉलिटेक्निक संस्थाइं थी केवल 43 और आज इनकी संख्या 1418 हो गई है इसमें प्रती वर्ष 2.12 लाख विद्यार्थी प्रवेश पा सकते हैं इसी प्रकार से मेडिकल कॉलेज इंजीनिरिंग कॉलेज की संस्था में वृद्धी हुई है तथा अन्य कई प्रकार के विविनक्षित्रों में जो अग्रणी हैं उनके कॉलेज भी खुले हैं देश में कई अनुसंधान केंदर भी स्थापित करता है जैसे भारतिय तकनीकी संस्थान, कृषी अनुसंधान संस्थान, राश्रिय भौतिक प्रयोक शाला, राश्रिय रासायनिक प्रयोक शाला इस प्रकार के कई संस्थान है जो केंदर सरकार द्वारा नियंतृत किये जाते हैं तथा इनकी संख्या में लगातार प्रती वर्ष वृद्धी होती जा रही है शिक्षा के शेतर में सरकार द्वारा जो प्रभावी कदम उठाए जा रहे हैं उनी के कारण प्रती वर्ष साक्षर्ता दर में भी वृद्धी हो रही है साक्षर्ता के कारण ही अब समाज में पुरुशों और महिलाओं के बीच का अंतर कम हो रहा है पहले लोग कहते थे कि महिलाओं को नौकरी नहीं करनी चाहिए लड़कियों को पढ़ना नहीं चाहिए परंतु धीरे धीरे जैसे जैसे साक्षर्ता की दर बढ़ती जा रही है समाज में लोगों की सोच में भी परिवर्तन होता जा रहा है इस प्रकार की समानता लिंग समानता की दिशा में एक सकारात्मक विकास है नारी शिक्षा को भारत में अभी और प्रोचसाहन दिये जाने की आवशकता है अभी हमें शत प्रतिशत साक्षर्ता दर प्राप्त करने के लिए कई ठोस कदम उठाने होंगे भारत में उच्चितर शिक्षास्तर तक बहुत कम लोग पहुँच पाते हैं भारत की शिक्षा प्रणाली एक प्रकार का पिरामिड है जिसका अर्थ यह है कि नीचे की तरफ तो विद्यार्थी बहुत अधिक है परंतु उच्चि शिक्षाप्रात करने वाले पिद्यार्थी की संख्या बहुत ही कम है इन में से कईयों को बेरोजगारी का भी सामना करना पड़ता है अर्थात शेक्षिक बेरोजगारी और शेक्षिक बेरोजगारी का प्रमुख कारण भारत में जनसंक्या का अधिक होना है भारत में शेक्षिक बेरोजगारी एक समस्या है सरकार को उची शिक्षा के लिए अधिक धन का आबंटन करना चाहिए जो सरकार अपनी तरफ से करती भी है तथा उच शिक्षा संस्थाओं के स्तर में सुधार भी लाना चाहिए भारत में शिक्षा अभी भी एक चुनोती पूर्ण समस्या है सभी के लिए शिक्षा ये अभी एक सपना ही है जिसे पूरा करना है और हम सब मिलकर इसे पूरा करेंगे भारत में शिक्षा एवं स्वास्त पूंजी निर्मान के लिए एक महत्पून कारक है तथा कुछ निजीक्षेतरों द्वारा अधिक लाब कमाने के लिए इनका शोषण भी किया जाता है ऐसा नहीं है कि शिक्षा और स्वास्त पर पूरा सरकार का ही अधिकार है कुछ निजीक्षेतर भी है जो लाब कमाने के उदेश्य से इसका संचालन करते हैं उनका उदेश्य लोक कल्यान नहीं है और यही कारण है कि शिक्षा और स्वास्त के खेतर में सरकारी हस्त खेप जरूरी है आज के भाग में हमने पढ़ा कि भारत में मानव पूँजी निर्मान कैसा है भारत ने मानव पूँजी निर्मान में कितनी उपलब्धी प्राप्त की है तथा दूसरी तरफ हमने यह भी पड़ा कि मानव पूंजी निर्मान की कौन-कौन सी समस्याएं है जो सरकार तथा विभिन ख्षित्रों को सहनी पड़ रही हैं और आने वाले समय में मानव पूंजी निर्मान के लिए सरकार कौन-कौन से कदम उठा सकती है आशा करता हूँ आज की कक्षा में आपको मानव पूंजी निर्मान के बारे में अच्छे से ग्यात हुआ होगा अपना ध्यान रखेगा बच्चों नमस्कार आशा में आट गॉपिगा शाले समय में देवान